हम में से बहुत सारे लीडर्स हैं जो एटमी में काम कर रहे हैं और जब वो मार्केट में जाते हैं, उनको उनके मन मुताबिक परिणाम नहीं मिलते हैं तो वो डिसअपॉइंट होते हैं। तो मैं कैसे मोटिवेशन को बनाए रखता हूँ, मैं आपको अपने आ, कुछ तरीके शेयर करता हूँ, राइट। आप हमेशा ये सोच के चलिए कि आप जो काम कर रहे हैं वो काम आपके लिए नहीं, आपकी फैमिली के लिए है, राइट। नंबर वन, अगर आप मैरिड हैं स्पेशली तब, क्योंकि मैरिड हैं तो डेफिनेटली आपका फैमिली होगा, राइट। जब आप ये सोचेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि फैमिली सिक्योरिटी जो है वो एटमी से बनाई जा सकती है। नंबर टू, आप ये सोचिएगा कि रिटायरमेंट के बाद में आपका जो भी प्राइमरी इनकम सोर्स है, चाहे आप जॉब में हैं, प्राइवेट जॉब में है, गवर्नमेंट जॉब में है या किसी ट्रेडिशनल बिजनेसेस हैं, तीनों इक्वेशन में, या कोई फ्रीलांसर हैं, जहाँ मान लीजिए कि आप ट्रेड का काम करते हैं, कोई और फ्रीलांसिंग सर्विस देते हैं, ठीक है, तीनों चारों इक्वेशन में रिटायरमेंट के बाद में आपका जो इनकम है उसका ग्राफ डाउन जाने वाला है या अपवर्ड जाने वाला है, ठीक है। ये दो ऐसे फैक्टर हैं जिनको अगर आप दिमाग में रख के एटमी को ऑपरेट करोगे और काम करना शुरू करोगे तो आप यहाँ पे अगले 10 साल तक बिना किसी रुकावट के काम कर पाओगे, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें आपको लगातार काम करने के लिए मोटिवेट करेंगी, ठीक है। मैक्सिमम ऐसी प्राइवेट जॉब्स हैं, मैक्सिमम ऐसी जगहें हैं जहाँ पे लोग आज अगर लाखों रुपए महीने भी कमा रहे होंगे तो उन्हें ये नहीं पता है कि कल तक उनकी जॉब सिक्योर है कि नहीं, ठीक है। और बहुत सारी ऐसी ट्रेडिशनल बिजनेसेस है जहाँ पे वो आ, तब तक सिर्फ जो है इनकम उनको आ रहा है जब तक उनका दुकान का शटर खुला हुआ है। अगर वो नहीं जाएंगे वो बीमार पड़ जाएंगे या वो नहीं रहे, ती-, तीनों इक्वेशन में जो है वो उनका बिजनेस ऑपरेट नहीं होगा। तो इस टाइम पे या इस कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बिजनेस या आपको जो है वो हेल्प कर सकता है, वो एटमी का बिजनेस है, डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस है, जिसमें हमको सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का एक नेटवर्क क्रिएट करना है। नेटवर्क अगर हम लोग क्रिएट कर लेंगे तो हमारे साथ में एक सिस्टम बना हुआ है, कल चल के ऐसी कोई इक्वेशन आ जाती है, कोई सिचुएशन बन जाती है तो हमारी फैमिली भी सिक्योर है, क्योंकि हम अगर काम नहीं करेंगे तो भी हमारे जो हम लोगों ने जो नेटवर्क बनाया है वो नेटवर्क हमको सपोर्ट करेगा। और मान लीजिए कि जब आप रिटायरमेंट तक पहुंच जाते हो तो ये इकलौती ऐसी इंडस्ट्री है जहां पे रिटायरमेंट के बाद में आपका इनकम बढ़ेगा, अगर आपने इस इंडस्ट्री को कमिटेड वे में, डेडिकेटेड वे में, बहुत मेहनत करते हुए कंसिस्टेंट कुछ साल जो है वो दिए हो, राइट। तो ये दो चीज़ें हमेशा दिमाग में रखिएगा, आपको कभी भी जो है ना आपको मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, right. Thank you so much all.